किसी भी कंप्यूटर जॉब के लिए प्रैक्टिकल प्रिपरेशन होना बहुत जरूरी है। और अगर मैं एक्सेल में जॉब करना चाहता हूं तो वो भी इंटरव्यू प्रैक्टिकल रहेगा क्या? जी हाँ, अगर आपका एक्सेल में इंटरव्यू है, एक्सेल में आप जॉब करना चाहते हो तो उस इंटरव्यू में ज़्यादातर प्रैक्टिकल क्वेश्चंस ही पूछे जाते हैं। तो इसके लिए आपको प्रैक्टिकली प्रिपेयर होना बहुत ज़रूरी है। और मैं लेके आया हूँ कुछ और interview questions. ऑलरेडी मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं interview questions के, लेकिन कुछ और क्वेश्चंस ले रहा हूँ, कुछ क्वेश्चंस की झलक दिखाना चाहता हूँ। जैसे एग्जांपल ले लो, यहाँ पे एक क्वेश्चन थ्री आपको दिखाई दे रहा है और तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में आपको पूछा गया है कि भाई यहाँ पे जो नाम दिखाई दे रहे, लिस्ट दिखाई दे रहे, उसमें ए नाम कौन कौन से नाम में आया है, कितनी बार, मतलब कितने नाम में ए है। जैसे महेंद्रा में ए है तो उसके काउंट करो, दो बार है तो एक ही बार काउंट करो, महेंद्रा में ए है कि नहीं है, है विजय में ए है, अरविंद में ए है, तो ऐसे कितने नाम हैं जिनमें ए आया है, फॉर्मूला की मदद से आपको निकालना है, काउंट नहीं करना है एक एक बैठ के, तो आपके पास लिस्ट बड़ी भी हो सकती है। तो इस तरह से आपको एक सवाल पूछा गया है। यहाँ पे बोला गया है कि भाई यहाँ पे जो आईडी है उसे अलग करो, एम अंडरस्कोर को अलग कर दो। यहाँ पे बोला गया है कि भाई ये जो सिटी आपको दिखाई दे रहा है वो सिटी हटा के बाकी का एड्रेस यहाँ पे रखो। तो सिटी यहाँ पे कहीं पे भी लिखा गया है, राइट, तो वो सिटी इस एड्रेस में से हटाना है। और यहाँ पे पूछा गया कि भाई यहाँ पे जो डेट है वो आपको यहाँ पे करेक्ट ट्रांसलेट करना है। और ऐसे आपको क्या करना है, पांच क्वेश्चंस, यहाँ पे पांच क्वेश्चंस मैंने लिए और ये असाइनमेंट है बेसिकली। तो पांच क्वेश्चन के साथ एक असाइनमेंट मैं आपको दे रहा हूँ इस वीडियो के अंदर प्रैक्टिस फाइल के साथ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो एक्सेल इंटरव्यू का प्रिपरेशन के लिए, राइट, और अगर आप ऑलरेडी जॉब करते हैं एक्सेल में, कुछ नया सीखने की सोच रहे हो, तो ये वीडियो आपके लिए भी बना है दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, एंड तक देखिएगा। मैं सतीश Excel Tutorial चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूं। शुरू करते हैं आज का ये इंटरव्यू का इंटरेस्टिंग टॉपिक। तो दोस्तों जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा कि एक्सेल के interview questions हम देखने वाले, पांच interview questions देखने वाले और एक असाइनमेंट भी आपको मैं देने वाला हूं। और सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, अगर आपको आता है तो ये स्किप कर सकते हैं आप। क्वेश्चन क्या है पहले सुन लीजिए। Highlight the cells in yellow which cells has value greater than और इक्वल टू 25। कंडीशनल फॉर्मेटिंग का एक सिंपल सा क्वेश्चन है कि भाई जिन सेल्स में 25 या 25 से ज़्यादा है, ध्यान से सुनिएगा, 25 या 25 से ज़्यादा नंबर है, ज़्यादा वैल्यू है, उन सेल्स को हाईलाइट करो। तो आपको करना क्या है, सिंपल है, इसे सिलेक्ट करना है, मैं टाइम नहीं लगाऊंगा क्योंकि ये बहुत ही आसान सवाल है, मैं फटाफट करके दिखाना चाहूंगा इसे। और यहाँ पे आपको इसे सिलेक्ट करना है, होम टैब, ऊपर होम टैब दिखाई दे रहा है, यहाँ पे ऑलरेडी मैंने क्लिक रखा है, उसके अंदर आपको कंडीशनल फॉर्मेटिंग मिलता है, जिनको नहीं आता है वही देखिए, जिनको आता है वो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में टाइम स्टैम्प दिया है, डायरेक्टली आप सेकंड क्वेश्चन की तरफ भी बढ़ सकते हैं टाइम स्टैम्प पे क्लिक करके। तो यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। कंडीशनल फॉर्मेटिंग में आपको हाईलाइट सेल्स रूल मिल रहा है क्योंकि हमें हाईलाइट ही करना है सेल्स को, और हाईलाइट सेल्स रूल के अंदर हमें ग्रेटर देन चाहिए, तो यहाँ पे हाईलाइट सेल्स रूल में मैं ग्रेटर देन सेलेक्ट कर रहा हूँ। हर एक चीज़ को यहाँ पे फोकस करके मैं दिखा रहा हूँ। उसके बाद format cells that greater than, यहाँ पे लिख के आ रहा है, देखिए फॉर्मेट सेल्स ग्रेटर देन, बस यहाँ पे आपको लिखना है कि भाई किससे ज़्यादा वाली सेल्स को आपको फॉर्मेट करना है। तो यहाँ पे आपको 25 लिखना है, लेकिन यहाँ पे इतना ही नहीं, आपको मैं बताता हूँ क्या करना है आगे। इसे जो कलर चाहिए आप यहाँ से दे सकते हैं। कलर आप कस्टम लगाना चाहते हैं तो कस्टम लगाने के लिए यहाँ पे क्लिक कीजिए। कस्टम फॉर्मेट करके एक ऑप्शन है, कस्टम फॉर्मेट। अभी जो कलर आ रहा है डार्क रेड आ रहा है टेक्स्ट को, मतलब नंबर को, और बैकग्राउंड में लाइट रेड आ रहा है। तो आप फील्ड में जाकर आप कस्टम फॉर्मेट भी यहाँ से जो चाहिए वो कलर आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूँ बस इन्हें येलो कलर में हाईलाइट करना, या फिर ये कलर देता हूँ, चलो येलो ज़रा ज़्यादा ही लगेगा। ये देखिए सभी के सभी हाईलाइट हो गए, लेकिन ये ग्रेटर देन 25 हो गए। याद रखिए मैंने खाली ग्रेटर देन लिया था, तो आपको कंडीशनल फॉर्मेटिंग में हाईलाइट सेल्स रूल में दोबारा जाना है। ग्रेटर देन हमने दे दिया, इक्वल टू 25 हमने नहीं दिया। अगर यहाँ पे कहीं पे 25 है तो वो हाईलाइट नहीं हुआ है, तो अभी तक आपका सवाल का जवाब करेक्ट नहीं है, आपको इसके पाँच मार्क्स नहीं मिलेंगे। अगर वो चेक करने वाला थोड़ा सा आपके ऊपर रहम करता है तो आपको ढाई मार्क्स मिल सकते हैं इस सवाल के। लेकिन आपको क्या करना है, equal to, greater than equal to, यहाँ पे देखिए कंडीशनल फॉर्मेटिंग के अंदर ही इक्वल टू में 25 टाइप करना है, and you need to apply the same colour again. Fill में जाओ और जो कलर आपने यहाँ पे दिया है वो याद रखो और उसी को आप यहाँ पे दोबारा अप्लाई करो। Again look at oh here, 25 है तो 25 भी यहाँ पे कलर हो चुका है, राइट। तो आपको ये क्लियर हो चुका होगा। पहला क्वेश्चन बहुत ही आसान था, लेकिन मैंने सोचा कि यार कुछ लोग जो एक्सेल में फ्रेश है या नए हैं उनको पता नहीं होगा, तो उनके लिए मैंने बता दिया। अब दूसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, remove the extra phrases from the below text and convert text into the upper case, sorry proper case, not upper case. Okay, तो यहाँ पे करना क्या है, प्रॉपर केस में कन्वर्ट करना है। तो दो फॉर्मूला यूज करने हैं और दोनों को एक साथ भी यूज कर सकते हैं, अलग अलग भी कर सकते हैं, लेकिन एक साथ ही करना है क्योंकि हमें यहाँ पे एक ही जगह पे यहाँ पे रिजल्ट निकालना है। तो पहले तो स्पेस रिमूव करने के लिए कौन सा फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूँ, ट्रिम। कौन सा है? ट्रिम। क्योंकि यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे पाई इंटरनेशनल के बाद स्पेस है, पाई के आगे भी स्पेस है, इंटरनेशनल और इलेक्ट्रॉनिक्स के बीच में ज़्यादा स्पेस है। सेकेंड वाले रो में भी आप देखोगे तो यहाँ पे प्राइवेट लिमिटेड वगैरह ये सभी में दिखाई दे रहा है आपको ज़्यादा एक्स्ट्रा स्पेसेस है। तो मैं ट्रिम ये फॉर्मूला यूज़ करूँगा। ट्रिम लिखने के बाद ओपन ब्रैकेट करने के बाद आपको बस वो सेल सेलेक्ट करनी जिसमें से आपको स्पेस रिमूव करना है। ब्रैकेट क्लोज कीजिए और एंटर कीजिए। वैसे भी ब्रैकेट क्लोज नहीं किया, एंटर किया तो भी एक्सेल समझ जाता है और एक्सेल खुद से ब्रैकेट क्लोज कर देता है। थोड़ा सा सेंस एक्सेल के पास ऑलरेडी है। तो यहाँ पे देखिए ये पूरे के पूरे स्पेस रिमूव कर देता है, जो अनवांटेड स्पेस है, एक्स्ट्रा स्पेसेस है, एक स्पेस रख देता है लेकिन वो हर एक वर्ड के बीच में। अगर आप ड्रैग करके देखोगे तो here it is your answer, but this is not the final answer. तो हमें क्या करना है और प्रॉपर केस में भी कन्वर्ट करना है। तो प्रॉपर केस के लिए अलग फॉर्मूला देने की जरूरत नहीं, इसी में ये ट्रिम के आगे ही बस आप प्रॉपर लिखो, ये तरीका याद रखो। प्रॉपर केस से होता क्या है, प्रॉपर से ये अल्फ़ाबेट प्रॉपर केस में कन्वर्ट हो जाएंगे, जो कि पहला अल्फ़ाबेट हर एक वर्ड का कैपिटल होता है। तो मैंने प्रॉपर लिखा ट्रिम के पहले और ओपन ब्रैकेट कर दिया, क्लोज ब्रैकेट करने की जरूरत नहीं, एंटर कीजिए। यहाँ पे वो पूछेगा कि भाई ब्रैकेट क्लोज करना है क्या, मैं कर दूँ क्या, पूछ रहा है, यस कर दो, आप कर दो, हमारा काम एक्सेल कर रहा है, करने देते हैं उसे, और डबल क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पे आपका रिजल्ट मिल चुका है। जैसे उन्होंने क्वेश्चन में कहा था remove the extra spaces from the below text and convert text into the proper case.
तो जैसे उन्होंने कहा था वैसे ही हमने किया। दो formula एक साथ कैसे लगाना है यहाँ पे आइडिया आ चुका होगा। इंटरव्यू के तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते बिना समय गवाए हुए। क्वेश्चन नंबर थ्री में है पॉपुलेट। पॉपुलेट मतलब डिस्प्ले करना या फिर निकालना। Okay, populate the number of cells in which A is present. भाई इसमें कितनी सेल्स ऐसी जिसमें ए प्रेजेंट है, राइट right? जैसे वो डबल भी हो सकता है, तीन बार भी हो सकता है, एक्सेल में कोई इशू नहीं है, लेकिन कितनी सेल्स है। महेंद्र में है एक सेल, देन अरविंद में दूसरा सेल, विजय में तीन हो गया, श्वेता में चार हो गया, और यहाँ पे नीरज में पाँच और जयवंत में छः, राइट। तो छः सेल्स है जिसमें ए अवेलेबल है। तो उसके लिए हम क्या formula यूज़ करेंगे वो हम देखने वाले हैं अभी। तो अब हम इसके लिए क्या लॉजिक लगाएंगे, क्योंकि लॉजिक है तो मैजिक है, मैं हमेशा कहता हूँ। यहाँ पे एक लॉजिक लगाना है। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे formula लेना है सर्च का। अब बोलोगे सर्च की जगह हम फाइंड लेंगे तो चलेगा क्या? फाइंड भी आप ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे सर्च मैं इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि कहीं पे कैपिटल ए हो सकता है, कहीं पे स्मॉल ए हो सकता है। अगर आप फाइंड लोगे तो मैं एग्जांपल के लिए बता देता हूँ फाइंड और सर्च क्या करता है, ये डिफरेंस भी यहाँ पे समझा देता हूँ। अगर मैं ए फाइंड करना चाहता हूँ, राइट, ए मैंने स्मॉल लिखा या कैपिटल लिखा, जो भी मैंने स्मॉल लिखा विद इन दिस सेल, अभी मैंने लिखा within this text comma start number one से, तो अब क्या बताएगा ये देखिए, ये बता रहा है एरर कि भाई ए इसमें है ही नहीं, जो कि ए है इसमें, क्योंकि मैंने ए को यहाँ पे स्मॉल में लिखा। ये केस सेंसिटिव होता है फाइंड formula. अगर आप कैपिटल ए लिखोगे तभी वो बताएगा कि हाँ एक नंबर की पोजीशन पे यहाँ पे अरविंद में ए है, लेकिन अगर आप स्मॉल ए लिखते हो फाइंड में तो ये यहाँ पे फाइंड नहीं कर पाता है, राइट। तो इस केस में हम क्या करेंगे, सर्च formula इस्तेमाल करेंगे। सर्च और फाइंड एक ही काम करता है, दोनों का काम सेम है, लेकिन कंडीशंस अलग-अलग तरीके से यहाँ पे formula ये दोनों formula लेते हैं। जैसे कि सर्च में आप कोई भी अल्फ़ाबेट लिखो, स्मॉल या कैपिटल, तो भी ये सर्च कर लेता है। अभी यहाँ पे मैंने स्मॉल अल्फ़ाबेट लिखा, अरविंद में ढूंढना चाहता हूँ मैं है कि नहीं है, और स्टार्ट नंबर वन रखूँगा, पहले अल्फ़ाबेट से स्टार्ट करना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे वो बता रहा है कि हाँ अरविंद में यहाँ पे है ये बेसिकली, राइट, ओके। तो ये स्मॉल ए लिखा है मैंने, फिर भी बता रहा है। अगर मैं यहाँ पे कैपिटल ए लिखूंगा तो भी बताएगा। तो इसलिए हम यहाँ पे सर्च करेंगे। अब क्या करूँगा मैं, सर्च, सर्च करने के बाद फाइंड टेक्स्ट, फाइंड टेक्स्ट में हमें ए लिखना है, कोई भी ए स्मॉल कैपिटल कुछ भी लिखो आप, कॉमा विद इन टेक्स्ट। अब ये पूरे सेल्स में ढूंढना है, पूरे सेल्स में, एक सेल में नहीं ढूंढना है, क्योंकि हमें कौन कौन से सेल में ए है वो रिप्रेजेंट यहाँ पे करना है। तो मैंने पूरे यहाँ पे रेंज को सिलेक्ट कर लिया, B thirty one to B forty, comma within text होने के बाद आपको देना है स्टार्ट नंबर, कहाँ से स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे अपने स्टार्ट नंबर दे दिया और एंटर कर दिया, अब और ब्रैकेट क्लोज कर दिया। अब यहाँ पे एंटर मत कीजिए, अगर आप एंटर करोगे, अगर आपके पास पुराना वर्जन है तो यहाँ पे एरर आने वाला है, पुराना वर्जन है तो। मेरे केस में क्या है कि ये 2021 है तो ये एरे फॉर्म में इस तरह से काम कर रहा है, लेकिन आपके केस में ये ऐसा काम नहीं करेगा, याद रखिए। ये formula आप एंटर करोगे तो यहाँ पे एरर आएगा, पुराना वर्जन आपके पास है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं बेसिकली यहाँ पे एंटर नहीं करूँगा, या फिर आप भी एंटर मत करो, आप अपने पुराने वर्जन में, जैसे 2021 नहीं, 2019 है, 2016 वर्जन है, तो आप यहाँ पे F9 प्रेस करो, क्योंकि यहाँ पे एरे में आपका काम नहीं होगा, लेकिन F9 में यहाँ पे formula का रिजल्ट आपको दिखाई देगा। ये बताएगा, ये formula यहाँ पे बता रहा है कि भाई इसका रिजल्ट क्या है। ये देखिए पहले बता रहा है कि भाई पहले सेल में दो नंबर की पोजीशन पे ए मिल रहा है। ध्यान से देखिए मैं क्या बता रहा हूँ, एक मिनट, इसका अलाइनमेंट चेंज कर देता हूँ मैं। ये थोड़ा सा हमें तंग कर रहा है, वो अलाइनमेंट ओवर राइड आ रहा है उस सेल्स के ऊपर। तो मैं यहाँ पे इसे इस तरह से लिखता हूँ, फिर से इसे F9 करता हूँ, अलाइनमेंट मैंने लेफ्ट दी थी, अब यहाँ पे प्रॉपर इस सेल में आ चुका है। अलाइनमेंट उसका राइट था इसलिए वहाँ पे वो प्रॉब्लम हो रहा था। अब देखिए यहाँ पे पहले पोजीशन पे वो बताएगा दो नंबर पे, महेंद्र में दो नंबर पे ए है, बाद में वो एरर बता रहा है क्योंकि नीलेश में ए नहीं है। बाद में फिर एक बता रहा है अरविंद पे एक नंबर पोजीशन पे ए है, विजय पे चार नंबर, विजय नेक्स्ट सेल देखो चार नंबर पोजीशन पे ए है, उसके बाद विनोद में ए नहीं है, वैल्यू एरर। उसके बाद श्वेता आ, श्वेता में श्वेता में छः नंबर पे ए है, दिख रहा है, और उसके बाद वैल्यू शोएब में नहीं है, वैल्यू एरर आ चुका है। फिर चार नंबर पे नीरज में और मुकेश में नहीं है तो एरर आ चुका है, और लास्ट में है, लास्ट में कौन है उसके अंदर भी है, ओके, उस पर दो नंबर की पोजीशन पे है। तो यहाँ पे आपको ये आइडिया आ चुका है, वो भी दिखा तो लास्ट में कौन है, जयवंत है। जयवंत में दो नंबर के भी है और आगे भी है, लेकिन हमें एक ही पोजीशन काउंट हो गई तो भी काफ़ी है। तो हमने क्या किया, ये बेसिकली मैं डिलीट कर देता हूँ इसको क्योंकि वो नीचे आ जाता है मेरे इसमें 2021 वर्जन है ना इसीलिए। ओके, तो आपको ये क्लियर हो चुका कि भाई ये सर्च करता है, और सर्च के आगे बस आपको यहाँ पे लगा देना है काउंट। अभी सर्च के आगे सिंपल काउंट लगा देना है। अब सर्च के आगे काउंट लिखने से क्या होगा, इसमें जितने नंबर है ना, काउंट क्या करता है, जितने नंबर है वही काउंट करता है। आपको पता ही काउंट फार्मूला बेसिकली। तो काउंट फार्मूला नहीं आता है या फिर बहुत सारे फार्मूलाज अगर आप सीखना चाहते हो तो आइए डिस्क्रिप्शन में मेरी वेबसाइट के लिंक दिए जहाँ पे एक्सेल का पूरा कोर्स है, एक्सेल मास्टरी कोर्स भी अवेलेबल है, जहाँ पे Excel dashboard and lots of things you can learn from there. ISO certificate के साथ कोर्स आप सीख सकते हैं, जरूर चेकआउट करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है वेबसाइट की, घर बैठे एक्सेल मास्टरी करने के लिए। फिलहाल तो मैं यहाँ पे काउंट लिख चुका हूँ, और काउंट क्या करेगा बेसिकली, देखिए काउंट क्या करेगा, इसमें जितने नंबर है ना वो नंबर को काउंट करेगा। यहाँ पे दो एक है, दो मतलब यहाँ पे एक, ये फिर दो नौ दो, ये नंबर है तीन, ये भी नंबर है चार, ये नंबर है पाँच, ये नंबर है छः। वैल्यू एरर को काउंट ही नहीं करेगा काउंट। ओके, तो मैंने इसे कैसे लाया याद रखिए, आपके इसमें, आपके केस में आपको क्या करना है, इस formula को सिलेक्ट करना है, सर्च को F9 प्रेस करना है पुराने वर्जन में, दोबारा बता रहा हूँ F9, और कंट्रोल जेड प्रेस करो F9 को हटाने के लिए, एंटर मत करो, कंट्रोल जेड, F9 प्रेस किया, कंट्रोल जेड, राइट, आपने formula देखने के लिए F9 किया, फिर से कंट्रोल जेड करो और एंटर करो। अभी देखिए ये प्रॉपर आ चुका है सिक्स। ओके, और अभी आपको क्लियर हो चुका होगा। चलो यहाँ पे वेरीफाई भी कर लेते हैं, नीलेश को नीलेशा कर देते हैं, एक ए बढ़ा देते हैं, विनोदा कर देते हैं, विनोदा। ओके, तो यहाँ पे विनोद को विनोदा कर दिया तो क्या हो गया, दिखाई दे रहा ना, मतलब आपको क्लियर हो चुका है कि भाई यहाँ पे ए अगर उन सेल्स में है तो वो काउंट होंगी ही होंगी, राइट। किस तरह से काउंट करना है डेफिनेटली आपको समझा होगा। चलो ये एक लॉजिक आपको समझ में आया होगा। ऐसा कुछ ट्रिकी क्वेश्चंस आपको पूछा गया तो आप खुद से उसे सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, अभी बिना समय गंवाए। ये वीडियो तो आगे चलते रहेगा दोस्तों, लेकिन अब तक वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट करना। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि भाई लाइक करने में क्या जाता है, जल्दी से लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। और अगर आपको मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद है, मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ अब तक का जो भी मैंने पढ़ाया है जी लगा के, जान लगा के मैंने पढ़ाया है, आपको लगता है कि भाई आपको समझ में आ रहा है, आपके दिमाग में डायरेक्ट एंटर हो रहा है, तो आप चेकआउट करिए मेरे कोर्सेज। डिस्क्रिप्शन में आईएसओ सर्टिफिकेट कोर्सेज दिए हैं, जहां से आप घर बैठे बैठे कंप्यूटर कोर्सेज सीख सकते हैं, सर्टिफिकेट के साथ मास्टरी कर सकते हैं कंप्यूटर में। मास्टरी इसलिए क्योंकि सारे कोर्सेज अपडेटेड कोर्सेज है, एडवांस लेवल पे है, जो कि आपको ऑफलाइन क्लासेस में भी सीखने नहीं मिलेंगे। फिलहाल मैं ज़्यादा अपनी बड़ाई नहीं करूँगा, आप चेकआउट खुद कीजिए। उस कोर्स, उन कोर्सेज में कुछ फ्री ट्रायल वीडियोज़ भी मैंने रखे, चेकआउट कर सकते हैं आप। फिलहाल तो अपने टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं, आगे का टॉपिक देखते हैं। Remove M underscore from the I D and populate the same in next column. अब इस सवाल के जवाब को आप फ्लैश फिल से नहीं कर सकते, पहले मैं बता देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे जीरो है। अगर आप इन्हें कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करने जाओगे तो ये जीरो आएगा, फ्लैश फिल से नहीं होगा। इन्हें फॉर्मूला लगा के ही करना है, लेकिन फॉर्मूला कौन सा लगेगा, लेफ्ट राइट मिड कौन सा लगेगा? हम यहाँ पे करेंगे राइट फार्मूला का इस्तेमाल। राइट के साथ हमें एक और फार्मूला की ज़रूरत पड़ेगी, एक नहीं दो और ज़रूरत पड़ेगी। एक तो हमें यहाँ पे फाइंड की भी ज़रूरत पड़ेगी और साथ में हमें लेन की भी ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले मैं फाइंड, फाइंड तो मैंने आपको बताया था, फिर भी बता देता हूँ फाइंड क्या करता है। फाइंड यहाँ पे पहले एक्सप्लेन कर देता हूँ ताकि आपको ये कॉम्बिनेशन ऑफ फार्मूला समझ में आ जाएगा, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो फाइंड में हम क्या करेंगे, इज इक्वल टू फाइंड, हम फाइंड करेंगे अंडरस्कोर की पोजीशन। यहाँ पे अंडरस्कोर की पोजीशन फाइंड करना है, तो सबसे पहले फाइंड टेक्स्ट लिख के आ रहा है, देखिए फाइंड टेक्स्ट, हम अंडरस्कोर देंगे, comma within text, within text इसमें, इसमें ढूंढना है, find underscore within text this comma starting position one से, एक से ढूंढना है, तो यहाँ पे आपको मिलेगा दो नंबर की पोजीशन पे यहाँ पे अंडरस्कोर अवेलेबल है, राइट। ये हमें फाइंड से मिल जाता है कि भाई अंडरस्कोर की पोजीशन क्या है। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे राइट साइड के कैरेक्टर्स जितने हैं, अब देखिए वैसे भी आप राइट फॉर्मूला लगा के यहाँ पे कर सकते हैं, मतलब राइट फॉर्मूला ले लो, इसे सिलेक्ट करो। राइट फॉर्मूला क्या करता है मैं आपको दिखाता हूँ। राइट फॉर्मूला से इसे सिलेक्ट कर लिया मैंने, टेक्स्ट ले लिया, देखिए टेक्स्ट दो आर्ग्यूमेंट है राइट फॉर्मूला में, कोमा नंबर ऑफ कैरेक्टर, मुझे पता है कि इसमें राइट साइड में कितने कैरेक्टर है। जैसे ये अगर फिक्स है तो, अगर ये पंद्रह ही कैरेक्टर तो मैं यहाँ पे लिखूंगा पंद्रह एंटर, ये पंद्रह का पंद्रह आ गए अगर पंद्रह है तो। लेकिन यहाँ पे ये डायनामिक है, कहीं कहीं पे सोलह हो सकते, कहीं पे पंद्रह हो सकते, ऐसा अगर है तो उस केस में आपको यहाँ पे फाइंड, लेन और राइट की जरूरत पड़ेगी। तो अभी ये राइट से डायरेक्ट हो जाएगा, अगर आपके पंद्रह ही कैरेक्टर है तो आप इसे ड्रैग कर लो और काम खत्म। आप इतना ही फॉर्मूला लगाओ, ज़्यादा टेंशन की जरूरत नहीं है, बस यहाँ पे काउंट कर लो कि भाई कितने हैं ये टोटल नंबर्स और दैट्स इट। लेकिन अगर आपके पास ये डायनेमिक है, मतलब यहाँ पे एक सोलह भी है ऐसा है, तो उस टाइम पे ये फॉर्मूला काम का नहीं आएगा जो अभी मैंने बताया। तो उसके लिए आपको ये वाला यूज़ करना पड़ेगा ट्रिक फाइंड का। तो मैंने फाइंड ले लिया, फाइंड से मैंने पोजीशन फाइंड की अंडरस्कोर की। अब मैं लेन भी बताता हूँ। लेन क्या करता है, टोटल नंबर ऑफ कैरेक्टर्स कितने हैं इसमें, टोटल कितने हैं, सत्रह है। तो सत्रह में से अगर दो माइनस करूँ तो पंद्रह ही रहेंगे ना। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, लेन भी लिख दूंगा, लेन लेन यहाँ पे लिख देता हूँ और इसे सिलेक्ट करके यहाँ पे माइनस साइन देता हूँ, लेन माइनस फाइंड, पंद्रह कैरेक्टर्स आ गए आगे ना, लेन माइनस फाइंड पंद्रह कैरेक्टर्स आ गए। और अब हम यहाँ पे राइट इस्तेमाल करेंगे। राइट में क्या करेंगे, राइट में ये सेल को सिलेक्ट करेंगे और कोमा देंगे, बस सिंपल है। राइट में ये सेल को सिलेक्ट किया, कोमा दिया और ये जो है ना नंबर ऑफ कैरेक्टर्स में डाल दिया, ये इतना पूरा का पूरा फाइंड और लेन, ये दोनों नंबर ऑफ कैरेक्टर्स में पूरा का पूरा आ चुका है। और इससे क्या होता है मैंने आपको बताया, लेन में तो टोटल काउंट होंगे सत्रह, माइनस टू हो जाएगा और आप यहाँ पे एफ नाइन करके भी देख सकते हैं पंद्रह आ रहा है और वही चाहिए था हमें पंद्रह, लेकिन ये डायनेमिक है, राइट। यहाँ पे एक याद रखो कि ये डायनेमिक है। डायनेमिक मतलब क्या, ये डायनेमिक है। डायनेमिक मतलब क्या होता है कि आगे नंबर ऑफ कैरेक्टर्स बढ़ भी गए, सोलह भी है तो भी ये ऑटोमेटिक ले लेगा। तो यहाँ पे फॉर्मूला कंप्लीट कर दिया हमने, ब्रैकेट क्लोज भी कर दिया और यहाँ पे एंटर करता हूँ मैं तो रिजल्ट आ चुका है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सपोज यहाँ पे सोलह भी है तो यहाँ पे प्रॉपर आ जाएगा, ये देखिए, राइट। तो इसके लिए मैंने ये राइट और लेन और फाइंड का कॉम्बिनेशन बताया। वैसे आप राइट से भी इसे कर सकते हैं नंबर ऑफ कैरेक्टर काउंट करके, बट ये एक थोड़ा सा प्रैक्टिकल सोल्यूशन है अगर आपके पास यहाँ पे कम ज़्यादा नंबर से कम ज़्यादा है आईडी में तो, राइट, तो वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ट्रैक हो जाता है, ओके, कैलकुलेट हो जाता है। तो इस तरह से इसका सोल्यूशन करना है। क्वेश्चन नंबर फोर हो चुका है। अब बढ़ते क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ जो कि है आखिरी, लेकिन इसके बाद असाइनमेंट भी है जो मैं आपको सॉल्व करने के लिए दूंगा और नहीं सॉल्व हुआ आपसे तो मैं इसके बाद का जो वीडियो आएगा उसमें मैं इसका एक्सप्लेनेशन दूंगा, डोंट वरी, बट आप ट्राई कर लेना। फिलहाल यहाँ पे देखिए क्या, remove city from address, address से सिटी हटाना है। बताओ ज़रा लॉजिक क्या लगाओगे, कौन सा फॉर्मूला यहाँ पे यूज़ होगा जिससे हम यहाँ पे एड्रेस में देखिए चेन्नई सिटी दिया है, इसकी पोजीशन यहाँ पे चेन्नई की है, यहाँ पे है सलेम सिटी, तो सलेम सिटी की पोजीशन देखिए यहाँ पे है, फिर यहाँ पे ट्रिकी, यार जो जो सिटीज़ है यहाँ पे उनका नाम भी दिया और ये यहाँ पे है कहीं ना कहीं पे एड्रेस में, तो अपडेटेड एड्रेस विदाउट सिटी चाहिए। तो आप क्या करोगे, कौन सा फॉर्मूला यूज़ करोगे मैं बताता हूँ, डोंट वरी। जैसे मैं लिखूंगा कुछ लोगों को अगर ये फॉर्मूला पहले से आता तो वो समझ गए होंगे। इज इक्वल टू सब्सटीट्यूट। अब सब्सटीट्यूट में जो आर्ग्यूमेंट आ रहे हैं उसे देख लो। ये सब्सटीट्यूट फॉर्मूला आपने पहले अगर सीखा होगा तो वेल एंड गुड, नहीं सीखा तो कोई बात नहीं, मैं डिटेल एक्सप्लेन कर रहा हूँ। यहाँ पे पहला आर्ग्यूमेंट है टेक्स्ट, दूसरा है ओल्ड टेक्स्ट, तीसरा है न्यू टेक्स्ट, चौथा है इंस्टेंस नंबर। अब ये क्या होता है प्रैक्टिकली मैं आपको एक एक अप्लाई करके दिखाता हूँ। टेक्स्ट मतलब किस में से रिप्लेस करना है, सब्सटीट्यूट करना है, बेसिकली ये इसमें से सब्सटीट्यूट करना है, तो आपको बी सिक्सटी वन पहले सेलेक्ट कर लेना है, मतलब वो सेल सेलेक्ट करनी है जिसमें से सब्सटीट्यूट करना है। ओल्ड टेक्स्ट क्या करना है, ओल्ड टेक्स्ट मतलब हमें ये वाली सेल लेनी है, चेन्नई वहाँ से रिप्लेस करना है। देखिए चेन्नई हटा देनी है वहाँ से, और चेन्नई की जगह क्या रखना है, चेन्नई की जगह इन्वर्टेड कॉमा में यहाँ पे रखना है ब्लैंक। ओहो, यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा आ चुका है, ये देखिए इन्वर्टेड कॉमा में कुछ नहीं देना है चेन्नई की जगह, आप हाइपन देना चाहते हैं या कुछ और देना चाहते हो तो आप इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिख सकते हैं, लेकिन हमें कुछ नहीं देना है, ब्लैंक रख देना है, चेन्नई को पूरा पूरा गायब कर देना है। तो ओल्ड टेक्स्ट में मैंने लिया है सिटी, यहाँ पे सिटी का सेल लिया और न्यू टेक्स्ट में मैंने ये लिया।
और नंबर ऑफ इंस्टेंसेस कितने रिप्लेस करने, कितने हटाने। अगर चेन्नई दो बार है, तीन बार है तो आप दो लिख सकते हैं, तीन बार है तो तीन लिख सकते हैं। फिलहाल चेन्नई वगैरह एक ही बार है तो एक ही लिख दो, मतलब एक ही बार सिटी आई है। अगर आप मल्टीपल टाइम्स वहाँ पे सिटी आती है आपकी तो आप यहाँ पे दो लिख सकते हैं, तीन लिख सकते हैं, राइट। और यहाँ पे एंटर करके देखिए यहाँ पे चेन्नई गायब हो चुका है, क्या बात है। Okay, and now you can drag it out and look at over there, right. इस तरह से आप यहाँ पे सिटी जो है ना यहाँ से गायब कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा इसका सोल्यूशन है, लेकिन क्या होता है जब आप इंटरव्यू में रहते हो तो थोड़ा सा प्रेशर रहता है, थोड़ा सा नर्वसनेस रहता है और आप भूल जाते हैं यार इसमें कौन सा लॉजिक लगा है, कौन सा फॉर्मूला लगेगा। लेकिन ऐसे आप ज़्यादा प्रैक्टिकल क्वेश्चन सीखोगे ना तो फिर आपको आइडिया आ जाता है। तो इसीलिए मैं ये इंटरव्यू क्वेश्चंस बनाता रहता हूँ। पहले भी मैंने एक घंटे का एक वीडियो बनाया था जो आपने देखा नहीं है तो आई बटन पे जाओ, जिसमें इंटरव्यू क्वेश्चंस दस इंटरव्यू क्वेश्चन एक साथ एक्सप्लेन किया। लर्न मोर चैनल पे मैंने वो वीडियो अपलोड किया था। फिलहाल अब बारी है असाइनमेंट की, और असाइनमेंट के पहले मैं आपको बताऊँ कि चैनल पे नए मेहमान हो तो सब्सक्राइब और बेल आइकॉन पे जरूर क्लिक करो एक्सेल के टिप्स एंड ट्रिक्स और हैक्स सीखने के लिए। साथ ही में मेरे जितने भी चैनल हैं उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Excel Tutorial के अलावा लर्न मोर है, देन कंप्लीट टेक्नोलॉजी है, टैली ट्यूटोरियल है। अब सबके नाम नहीं बताऊंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप चेकआउट करना, एक्सपर्ट बनने के लिए आपके लिए है। अब ये सवाल थोड़ा सा ट्रिकी है, इसमें थोड़ा सा लॉजिक लगाना है। करना क्या है, करना ये है कि भाई यहाँ पे जो डेट दिखाई दे रही है ये प्रॉपर फॉर्मेट में आपको यहाँ पे प्रेजेंट करनी है। ये जो डेट दिखाई दे रहा है ना एट नाइन नाइन जो भी है, यहाँ पे आपको इसको कॉपी करके पेस्ट करना है, फिर कंट्रोल ई करना है, जो भी आप करना चाहते हैं। तो यहाँ पे देखिए कंट्रोल ई किया तो ये ये डेट है करेक्ट फॉर्मेट में, ये डेट है करेक्ट फॉर्मेट में, ये डेट है करेक्ट फॉर्मेट में, ये है करेक्ट, बट ये डेट नहीं है करेक्ट में। तो मुझे ऐसा नहीं चाहिए, मुझे प्रॉपर डेट चाहिए करेक्ट फॉर्मेट में। मैंने बस एग्जांपल के लिए आपको दिखाया। यहाँ पे मुझे टाइम नहीं चाहिए, डेट को एक्सट्रैक्ट करना है लेकिन प्रॉपर फॉर्मेट में एक्सट्रैक्ट करना है। तो वो कैसे करोगे आप, उसके लिए क्या लॉजिक लगाओगे, कौन सा formula लगाओगे। formula के साथ ही चाहिए, डायनेमिक चाहिए, क्योंकि यहाँ पे मैं आगे डेट अपडेट करूँगा तो वो यहाँ पे भी अपडेट होनी चाहिए, राइट। तो ये असाइनमेंट आपको सॉल्व करना है। देखते हैं कितने लोग सॉल्व करते हैं। जो जो सॉल्व करना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में फाइल दी है, लिंक दी है फाइल की, वहाँ से डाउनलोड कर लो। और जो जो सॉल्व करोगे वो लोग मुझे एफ बी या इंस्टा पे या फिर कहीं पे भी आके मुझे बता सकते हैं कि हमने इसे सॉल्व किया, या फिर यहाँ पे वीडियो के कमेंट में भी बता सकते हैं सर हमने इसे सॉल्व किया, नहीं सॉल्व हुआ है तो बोल दो सर नहीं सॉल्व हुआ, जो है वो सच बोल दो। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसका सोल्यूशन बताने वाला हूँ, डोंट वरी, नेक्स्ट वीडियो में इस असाइनमेंट का सोल्यूशन आपको मिलेगा। तो कैसे लगा दोस्तों ये इंटरव्यू प्रिपरेशन वीडियो? डेफिनेटली पसंद आया होगा, लाइक शेयर और कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। डिस्क्रिप्शन में मैंने जितनी भी चैनल की लिंक दी है चेकआउट करो, इंस्टाग्राम हैंडल की भी लिंक दी है, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करो शॉर्ट रील्स देखने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, सीखते रहना, लोगों को सिखाते रहना, आगे बढ़ते रहना। Bye bye.